आगा secrets वेलकम टूँ माय चैनल देखे, आज हम एक और नए डिजेन का डोर मैत बनाना बताउनाँगी मैं आपको compete देखे मैनने ये दो कलर में बूल ले लिया है क्रीम कुलर लिया है और ये red कलर लिया है तो देखे खेंज मैंने दोनों उनको से verdad से fold कर लिया है, क्योंकि ये मेरी wool पतली थी, इसलिए मैंने इसे fold किया है, अगर आपकी wool मोटी है, तो आप इसे single से भी बना सकते हैं, आप इसे पुरानी चुन्निया साड़ी से भी बना सकते हैं, तो देखें बनाने के लिए यहाँ पर हम 20 फंदे डालेंगे, 20 फंदे डालने के लिए देखें हम यहाँ पर इस तरह से एक नोट बना लेंगे, यह देखें ऐसे इस तरह नोट बनाया, और यहाँ पर देखें इस फंदे को, छोटे वाले धागे को स्लाइम में लेंगे और इस तरह से टाइट कर लेंगे देखे फिर से और बड़े वाले को उपर से स्लाइम पे दुमाएंगे और इस तरह से कर लेंगे देखे फंदे आपको जिस तरह से आते हैं आप उसी तरह से फंदे डाल सकते हैं याँ पर चार पांच आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, देखें यहां पर मैं बीस संदे डाल लेती हूँ देखें, यहां पर मैंने यह 20 संदे ले लिए हैं, एक, दो, तेन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उनिश, बीस, बीस संदे ले लिए हैं, और हम यहां पर फर्स्ट रो से ही डिजैन शुरू करेंगे देखें, मैंने इतना ही दागा लिया था, जिस से फंदे डल गए, अगर आप ज्यादा बड़ा धागा लेंगे, तो धागा हमारा नीचे की तरफ गटकता रहे गया, तो देखें, इसके लिए हम यहां पर फर्स्ट रो से ही शुरू करेंगे, यहां पर देखें, फर्स्ट प्रो से ही हम यहां पर सेकिन कलर लगाएंगे, देखें, इस तरह से लगाएंगे, हम सेकिन कलर, एक और यह दो, दो फंदे मैंने वाइट करेम कलर से बना लिए, यहां पर इस तरह से देखें, इस थागे को और इस थागे को इस तरह से टाइट करेंगे, और यहां पर देखिए अब हम एक दो फंदे हमने करीम कलर से बनाएं और बाकी फंदे रैड कलर से बनाएंगे देखिए इस दागे को साथ में लेते वे चलेंगे दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा ये सोला सोला फंदे हमने रैड कलर से बनाएं और दो फंदे हम यहाँ पर देखिए इस तरह से छोड़ देएंगे और वापी से इसे पलट जाएंगे ये देखिए इस फंदे को हम उतारेंगे ऐसे और उल्टी से दी सिलाई में जो फंद आज इस कलर से है उसी इस कलर से बना लेंगे जो फंदे रैड कलर से है उन फंदों को रैड कलर से बनाएंगे जो करीम कलर से है उन फंदों को करीम कलर से बनाएंगे यह देखे, इस तरह से बनाया, रैड वाला धागा पीछे की तरफ करेंगे, और क्रेम वाले धागे को आगे की तरफ लेके आएंगे, और यहाँ पर देखे, इसको थुड़ा सा टाइट करते हुए, ज्यादा टाइट ने करेंगे, फुड़ा सा टाइट करते हुए, लास्ट का फंड हम सीधा बना लेंगे, यह देखे, आपकी बार इस फंडे को उतार लेंगे, और यहाँ पर देखे, दो फंडे रैड कलर के हम करीम कलर से फिर से बना लेंगे, यह देखे, और इस फंडे को धागे को टाइट करेंगे, और दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और ये बारा, दोफन दे फिर से छोड़ देंगे और वाप पे सही से पलट जाएंगे, ये देखिए, इस पन दे को उतारेंगे, के और ये ऐसे, सीधी सलय में जो फंदा जिस कलर से है, उसी कलर से बना लेंगे, भूती जी है और भूती आसानी से भूती जल्दी बनके तयार हो जाता है बिगनर भी इसे आसानी से बुन लेंगे ये देखिए लाल वाले दागे को पीछी की तरफ करेंगे और करीम वाले को आगे की तरफ लेके आएंगे क्रोस करवाते वे और देखिए ये चार फंदे जो से हमारी किनारी बनके आएगी आपके साइड इस फंदे को हम बनाएंगे नहीं उतार लेंगे और देखिए दो फंदे हम फिर से करेम कलर के बना लेंगे यह देखिए ऐसे और यह देखिए एक दो तेन चार पाच छे साथ आठ और दो फंदे हम फिर से चोड़ देंगे और वापिस लिए इससे प्लेट जाएंगे यह देखिए इस फंदे को फिर से उतार लेंगे जो रैड कलर वाले फंदे हैं उन्हें रैड कलर से बना लेंगे करीम कलर के फंदे हैं उन्हें करेम कलर से बना लेंगे यह देखिए दागा पिछे करेंगे रैड वाला और क्रीम वाला दागा आगे की तरफ लेके आएंगे देखिए इस तरह से क्रोश क्रोश इसे निच्चे से उपर की तरफ लेके आएंगे और इसे पिछे की तरफ करेंगे तो देखिए यहां पर अगर हम क्रोशिंग करवाते भी इस तरह से बनाएंगे तो यह हमारा यहां पर बहुत ही सफाई के साथ बनके आएगा देखें करीम वाले फंदे करीम कलर से बना लेंगे लास्ट का फंदा फिर से सीधा बना लेंगे यह देखें इस तरह से हमारी किनारी बनके आ जाएगे फिर से देखिए इस पंडे को कें वाले को एक सलाई में सीधा बनाना है और उल्टी सलाई में इसे उतार लेना है और देखी यहां पर करीम तलर के 3, 4, 5, 6, 2 पंडे फिर से ले लेंगे 7 और यह 8 आठ पंडे हो गए आमारे और यहां पर देखिए 1, 2, 3, 4 पंडे बनाए दो फंदे फिर से चोड़ देंगे और वापी सीन से पलट जाएंगे देखे इस फंदे को उतारेंगे जो फंदे जिस कलर से हैं उन्हें उसी कलर से बना लेंगे देखे, धागा रैड वाला पीछे की तरफ करेंगे, और करेंग वाला नीचे से उपर की तरफ आगे को लेके आएंगे, इस तरह से देखे, इस फंदेख हम थोड़ा सा टाइट करते वे जाएंगे, ऐसे, हूँ जादा टाइट निंग करेंगे, हलका सा टाइट करते वे बना आएंगे इससे देखिए हमारा यहां पर फिनिसिंग के साथ बन के आएगा लास्ट का फंदा हम धागा पिछे करेंगे और इसे सीधा बना लेंगे ऐसा यह देखिए फिर से करेंग वाला फंदा यह देखिए चार, पाच, छे, साथ, आठ और यह दो फंदे फिर से ले लेंगे नो यह दस दस पंदे हो गए और दो फंदे हमने यहां से छोड़ दिये और वापिस यह इसे पलट जाएंगे यह देखिए इस तरह से हमारा बन कहाएगा देखिए दो, चार, छे, आठ, दस इसी तरह से हमने यहां पर दस पंदे छोड़ लिए है रैड कलर से और दस पंदे हमने यहां पर करेंग कलर से बना लिए है यह देखिए ये देखिए दस पंदे हमने 2, 4, 6, 2, 8, 2, 10 10 पंदे मैंने ये Red कलर के दो दो करके छोड़ दिये हैं और 10 पंदे ये वाले करिंड कलर से बना लिए हैं आप देखिए हम यहापर Color Change करेंगे color change करने के लिए देखे हम इस red धागे को आगे की तरफ लेकि आएंगे इस तरह से और यह दस फंदे हम red color से बना लेंगे देखे इस धागे को हम जयादा tight नहीं करेंगे इसे थोड़ा सा इस तरह से लूट छोड़ देंगे ऐसे और यहां पर देखे 10 फंदे और इस करीम वाले धागे को साथ में ले लेंगे ऐसे इसको थुड़ा सा यहां पर टाइट करेंगे इस फंदे को और यहां पर इसे साथ में लेकते वेचलेंगे यह देखे 2, 2, 4, 5, 6 और इस तरी वाले को फिर से लेके आएंगे आगे की तरफ और देखे इस वाले फंदे इस वाले धागे को इस तरह से ले लेंगे यहां पर देखे ऐसे साथ में बना लेंगे इससे हमारा क्या है कि धागा पिछे की तरफ बढ़ानी रहेगा इस तरह से देखे और यहां पर इ और यहां पर दस पंदे हम करेम कलर से बनाएंगे तो उससे क्या है देखें यह हमारे अब की बार जो यह रेड कलर से पत्ति बन के आई थी यह वाली पत्ति अब की बार हमारी यहां पर करेम कलर से बन के आजाएगी इस तरह से देखिए दस पंदे हम करेम कलर से बना लेंगे यह देखिए लाश्ट तक हमने दस पंदे करेम कलर से बना लिए है और सिद इस लाई में जो फंदा जिस कलर से है उसी कलर से बना लेंगे इस पंदे को ऐसे उतारेंगे पूल को अपनी तरफ करेंगे यह देखिए जो फंदा जिस कलर से है उसी कलर से बना लेंगे यह देखिए यहां पर मैंने इसे 20 फंदे से बनाया है आप इसे 40 फंदे से भी बना सकते हैं दो के मल्टिपल में आप इसे जितना बड़ा या छोटा बनाना चाहें बना सकते हैं देखिए करीम हूल को पीछे की तरफ करेंगे और रेड वाली को आदो की तरफ लेके आएंगे क्रोस करवाते हुए इस तरह से देखिए और इस वाले को टाइट कर देंगे दागे को ऐसे देखिए जो फंदे जिस कलर से हैं से दी सलाई में उसी कलर से बनाने हैं यह देखिए लास्ट का फंदा सीधा बना लेंगे दागा पीछे बरके इस तरह से देखिए हमारी परोपर किनारे बन क्या जाएगी इस तरह से बनाने से देखिए इस फंदे को उतार लेंगे फिर से यहाँ पर ऐसे दो तेन चार पाँच छे साथ आठ आठ फंदे रैड कलर से बनाए और दो फंदे यहाँ पर रैड वाले करीम कलर से बना लेंगे देखिए दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस और दो फंदे लास्ट के छोड़ देंगे यहाँ पर देखिए फिर से इस फंदे को उतार लेंगे ऐसे और यह वाले देखिए जो फंदे जिस कलर से है उसी कलर से बना लेंगे यह देखिए करीम कलर वाले फंदे करीम कलर से बनाए करीम वाले दागे को पीछे की तरफ लेके जाएंगे और रैड वाले को नीचे से आगे की तरफ लेके आएंगे इस तरह से देखे क्रोसिंग का ध्यान रखिएगा आप इसे क्रोस करवाते हुए ही आगे की तरफ लेके आईएगा इससे क्या है एक तो हमारा जो है मैट वो फिनीसिंग के साथ बन के आएगा और दूसरा हमारे मैट में खोल नहीं गिरेगा इस तरह से देखे जो रैड कलर वाले फंद फिर से देखे उस फंदे पुटारेंगे तो यहां पर दो फंद फिर से क्रीम ग्रयलर के ले लेंगे देखिये यह पर हमने दो दो चार दो छे फंदे बनाए और दो फंदे फिर रेड वाले करीम कलर से बनानेगे देखे जब हमने कले शुरू की थी तो हम करीम कलर के फंदे यहाँ पर दो-दो रेड कलर से लेते हुए आए थे यह करीम वाले फंदे बढ़ाते हुए गए थे red color वाले cream color से बनाते वे गये थे अब की बार हमें करली को इस तरफ लेके जाना है तो हमें cream वाले फणदे red वाले फणदे cream बनाने हैं दो दो कर कर के तो ये देखिए last वाले दो फंदे फिर से छोड़ेंगे और वाप रसे ही से पलट जाएंगे इस फंदे को उतारेंगे आपर देखिए तो जो फंदे करीम कलर के हैं उन फंदों को करीम कलर से बना लेंगे जो फंदे रेड कलर से हैं उन फंदों को रेड कलर से बना लेंगे ये देखिए करेंग वाला धागा पीछे की तरफ लेके जाएंगे रेड वाला आग्ये की तरफ लेके आएंगे क्रोस करवाते हैं और देखें रेड कलर वाले फंदे रेड कलर से बना लेंगे ऐसे ये देखें धागा पीछे करेंगे और इस फंदे को सीधा बना लेंगे फिर से देखिए इस फंदे को उतारेंगे और यहां पर दो, तीन, चार फंदे बनाएंगे और यह देखिए दो फंदे फिर से करीम कलर के बना लेंगे और बाकी सब इस फंदे करीम कलर से बना लेंगे ये लास्ट के दो फंदे, खिर्शे छोड़ देंगे, ये देखें, छोड़ें और ये इसे पलट जाएंगे, इस फंदे को उतार लेंगे, यहां पर देखें, ऐसे, और करेंग वाले फंदे, सीधी सलाई में करेंग कलर से बना लेंगे, जो फंदे जिस कलर से है, सीधी सलाई में हमें कुछ भी नहीं करना है, उसी कलर से बना लेंगे, देखें, गलास्ट का फंदा धागा पीछे करेंगे, और इसे सीधा बना लेंगे, ये देखें, इस तरह स इस पन देखो देखे उतारेंगे दोफन दे बनाएंगे रैड कलर से और रैड वाले दोफन दे फिर से करेम कलर से बना लेंगे यह देखे तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, और यह दस दस पन दे बनाएंगे दोफन दे फिर से छोड़ेंगे और वापिस यह से प्लट जाहेंगे यह देखे इस पन दे को उतारेंगे और करेम वाले फन दे करेम कलर से बना लेंगे अगर आपको मेरी वीडियो बताने का तरीका अच्SHा लगता आ तो फ्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए साथ में जो बेल आइकन है उसे टेस किया कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएगा कि आपको मेरा टैरा सा डूर मैट कैसा लगा और अपने फ्रेंड्स ग्रूप में सेर कीजिए ताकि मेरी वाली सभी वीडियो आपके फ्रेंड भी देख सके तो देखिए इस तरह से ये मैंने दो फंदे भी करीम कलर से ले लिए हैं और यहां पर देखिए हम दो, दो, चार, दो, चे, साथ, आठ, नो, और ये दस दस पंदे देखिए मैंने यहां पर करीम वाले छोड़ दिये हैं और वापी से इस से फलट जाएंगे इस तरह से देखिए इस पंदे को उतार लेंगे और यहां पर देखिए पूरिष लाइड अब की बार हमें यहां पर करीम कलर से बनानी है लास्ट का फंदाम फिर से सीदा बनाएंगे दागा पीछे करके और इस तरह से बना लेंगे यह देखिए यह हमारी एक कली बन गई है इस तरह से देखिए हाफ कली हमारी रेड कलर से बनी और हाफ कली करेम कलर से बनी बहुत ही जी है इसे बनाना बहुत ही आसानी से इसे आप बना सकते हैं तो देखिए यहाँ पर पहले हमने रेड कली बनाई और यहाँ पर दसफंदे क करेम कलर से बनाए और यहां पर जब हमने करेम फिली बनाई तो यह रेड कलर वाले तो दो करते हुए यहां पर इस तरह से हमने करेम वाले बना लिए तो जब हमने रेड कलर वाले बनाए थे तो दो फंदे हम यहां पर इस साइड से रेड वाले करेम कलर के लेते हुए गए थ बनाएंगे यह देखे और फंदे को आगे की तरफ करेंगे और इस अन्द Shine कि रेडग और एकल्ड से बनाएंगे इसमें हमें एक चीज का द्यान रखना है कि दाजा आगे की दागे की तरफ करेंगे देखिए दागे को आगे की तरफ रखने का आप ध्यान दीजिए इसमें कुछ भी नहीं है बहुत आसानी से आप बना सकते हैं और इस जो है दागे को थोड़ा सा लू छोड़ते वे बनाईएगा इसे हमारा क्या है कि चोटी वाला डिजाइन बहुत अच्छा बन के आएगा देखिए एक फंदा फिर से करीम कलर से बनाएंगे करीम वाला धागा आके की तरफ ले लेंगे फिर से रेड कलर से बना लेंगे यह देखिए फिर से देखिए यहां पर करीम कलर से बना लेंगे एक फंदा रेड कलर से बना लेंगे इसी तरह से बन अगर रेड वाला दहबा आगे की दरब करेंगे उसकंदे को करीम कलर से बना लेंगे ऐसे ही लाष्ट तक बनाना हा में देखिए एक फंदा करीम कलर से बनाना है एक फंदा रेड कलर से बनाना है यह देखिए यहां पर देखिए फिर से एक फंदा करीम कलर से बनाएंगे एक पंडा Red कलற से बनाएंगे, एक फंडा करीम कलर से बनाएंगे, इस तरह से हमारा क्या है? इज़ चोटी वाला डिजाइन बनके आएगा? ऐसा कृती अब देखे फिर से हमें यहाँ पर उल्टी सलाइमें जो फंडा जिस सिस सिकंुलर से उसी किलर से बना लेना है. करीम वाला फंदा करीम कलर से बनाएंगे और इस करीम वाले धागे को अंगुठे से आगे की तरफ दबा लेंगे रेड वाला रेड कलर से बनाएंगे देखे फिर से रेड वाला धागा आगे की तरफ ले लेंगे इस तरह से देखे इसे थोड़ा सा लूट छोड़ते वे जाएंगे ताकि हमारा डेजाइन अच्छी तरह से बनके आए यह देखिए जो फंदा जिस कलर से हैं उसी कलर से बना लेंगे एक चीज का द्यान रखना है कि इस वाले धागे को आगे की तरफ रखना है ऐसे यह देखिए जो फंदा जिस कलर से हैं वैसे ही बनाते हुए जाना है और देखिए यह हमारा जो है डेजाइन बनके आएगा इस तरह से फिर से एक फंदा करीम कलर से बनाएंगे इजे रे करीम वाला करीम कलर से बना लेंगे धागा आगे की तरफ रखने का द्यान रखें बाकी इसमें कुछ भी नहीं है यह आप आसानी से बना सकते हैं इस तरह से देखिए इस संदे को हम सीधा बनाएंगे इसदर से हमारा चोड़ि वाला डीजेन बनके आए गा रत ब्रत त्यारत सा सुन दर्शामारा यह मैट बनके आएगा यह देखिये यह पर हमारी एक कलिए complete हो गई है इस तरह से देखिये एक कली हमने complete कर ली है और यह बहुत ही आसान तरीके से आप इसे बना लेंगे देखिए ऐसे यह देखिए फिर से हमें इस दूसरी कले को स्टार्ट करना है तो यहाँ पर हम फिर से बीस फंदे रैड कलर के बना लेंगे पूरी सलाई यह हमें रैड कलर से बनानी है जिस तरह से हमने यहाँ पर बीस फंदे रैड कलर से डाले थे उसी तरह से हम बीस फंदे पूरी सलाई रैड कलर से बना लेंगे लास्ट तक एक सलाई दर से बनाएंगे और एक सलाई उदर से रैड कलर की बना लेंगे फिर से हम दूसरी कली स्टार्ट करेंगे तो चलिए मैं बना लेती हूँ उसके बाद ये देखे एक स्लाई मेंने रेड तलर की इधर से बना ली और एक इधर से बना ली अब हम यहाँ पर दूसरी कली बनाना शुरू करेंगे देखें फ्रेंट्स जिस तरह से हमने इस कली को बनाया है उसी तरह से सेम पैटन से हमारा ये पूरा डोर मैट बनके आएगा फ्रेंट्स पूरा डोर मैट बनाने में वीडियो काफी लंबी हो जाती है इसे लिए देखिए मैंने इसे एक ही कली में आपको पूरा डोर मेट बनाने का तरीका बता दिया है, तो एक बार मैं फिर से आपको यहाँ पर दूसरी कली बनाना शुरू करना बता हूंगी देखिए, यहाँ पर हम दो फंदे करीम कलर से बना लेंगे, जिस तरह से हमने फस् उड़ यहां पर देखी, बाकी सब इफन दे रैड कलर से बना लेंगे, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, देखे, दो, फंदे हम छोड़ेंगे, यहां पर, सोला, फंदे बनाने हैं, और दो, फंदे लास्ट के छोड़ देंगे, और सीधी सलाई में हमें कुछ भी नहीं करना, सीधी सलाई में जो, फंदा जिस कलर से हैं, उसी कलर से बना लेंगे, और इसी तरह से, दो, दो, फंदे ह हम यहाँ पर करीम कलर के 10 पंदे उने तक बना लेंगे और 10 पंदे यहाँ पर रैड कलर वाले छोड़ देंगे तो हमारी यहाँ पर रैड कली बन क्या जाएगी और जब हम करीम कली बनाएंगे यह वाली पत्ती बनाएंगे तो देखिए हम यहाँ पर 10 पंदे रैड कलर के ले झाल झाल